Welcome back दोस्तों, A2B2 study की यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम Chemistry के एक चैप्टर को कवर करने वाले थे, जिसमें हमने पूरे थ्योरी को कवर कर लिया था। चैप्टर था आपका हाइड्रोजन तथा उसके यौगिक। दोस्तों इस चैप्टर को हमने पूरे कंप्लीट कर लिया था और इसके 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर लिया था। तो दोस्तों कुछ टेक्निकल इशू के कारण हमने 20 क्वेश्चन ही सॉल्व किया था, तो वो वीडियो हमारी ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को हमारी प्लेलिस्ट में जाएं और Chemistry के d pharma का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट में जाकर के आप Chemistry की पूरी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लें, जिससे आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। तो दोस्तों इसी के साथ स्टार्ट करते हैं इक्कीसवें प्रश्न के साथ। इक्कीसवां हमारा जो प्रश्न है वो है, जल की अस्थायी कठोरता को उसमें निम्न मिलाकर दूर किया जा सकता है। जल की अस्थायी कठोरता को क्या मिला करके दूर किया जा सकता है? तो दोस्तों जल की जो अस्थायी कठोरता होती है ना, उसको हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डाल करके दूर कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो हमारा है, यही हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इससे एक क्वेश्चन और मैं बता दूं कि जो कुएं में या फिर हैंडपंप होते हैं तो उसमें जो जल को शुद्ध करने के लिए कौन से आपका जो इसमें लवण होता है उसका यूज करते हैं, तो वहाँ पे किसका यूज करते हैं? वहाँ पे करते हैं हम पोट-, पोटेशियम पर मैग्नेट का वहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, इसलिए भी इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका एस ओ थ्री को जब भाई जाल के साथ गर्म करते हैं तो निम्न उत्पाद बनता है। दोस्तों जब हम सल्फर ट्राईऑक्साइड, देखिए यहाँ पे एस ओ थ्री है, जब एस ओ टू होता है तो इसको हम सल्फर डाइऑक्साइड पढ़ते हैं, पर यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे दो नहीं बल्कि यहाँ पे तीन है, यहाँ पे आपका ये तीन है, तो ये इसे हम सल्फर ट्राईऑक्साइड पढ़ेंगे। क्या? सल्फर ट्राईऑक्साइड, ठीक है। तो इसको भी ध्यान दीजिएगा। देखिए जब हम सल्फर ट्राइऑक्साइड को जब भारी जल के साथ गर्म करते हैं तो हमें जो उत्पाद बनकर मिलेगा वो कौन सा मिलेगा? इसमें से हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है यानी ड्यूट्रोसल्फ्यूरिक अम्ल मिलेगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों इसको आप समीकरण को सॉल्व करिएगा। जैसे कि देखिए ये आपका सल्फर ट्राइऑक्साइड हो गया और भाई जल, भाई जल का आपका क्या सूत्र होता है? भाई जल का होता है डी टू ओ, यही होता है ना। तो इसको आप जब स-, इसको गर्म करेंगे, ज-, यहाँ पे जब इसे आप गर्म करेंगे तो आपका क्या बनेगा? ड्यूट्रोसल्फ्यूरिक अम्ल बनेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है तेईसवां क्वेश्चन क्या है? देखिए तेईसवां जो क्वेश्चन है हमारा न्यूमेरिकल टाइप है, इसमें दिया हुआ है 10 आयतन एच टू ओ टू विलयन का सांद्रता कितनी होगी। दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में अक्सर बनते हैं, तो इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से आप समझिएगा, ठीक है।
दोस्तों इस प्रकार का प्रश्न आपको जब भी दिखे तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एच टू ओ टू जो दिया हुआ है इसका अणु भार ज्ञात करना होगा। दोस्तों सबसे पहले हम एच टू ओ टू यानी कि हाइड्रोजन परऑक्साइड का परमाणु अणु भार निकाल लेते हैं। तो अणु भार निकालने के लिए आपका हाइड्रोजन का परमाणु भार एक होता है, तो यहाँ पे वन इंटू टू आपका हो जाएगा क्योंकि दो आपके हाइड्रोजन परमाणु हैं, प्लस आपका हो जाएगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का परमाणु भार आपका सोलह होता है और इंटू इसमें दो जब मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि दो परमाणु इसके भी हैं तो आपका यहाँ पे दो हो जाएगा और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सोलह के दूना बत्तीस, यहाँ पे बत्तीस हो जाएगा। यानी अगर हम दोनों को जोड़ दें तो आपका कितना आ जाएगा, बत्तीस दो आपका चौंतीस हो जाएगा। पर दोस्तों यहाँ पे हम इसको जोड़ते नहीं हैं। अगर हम ऐसा क्यों हैं, क्योंकि देखिए आपका ये एच टू ओ टू है, अगर इसमें हम आगे दो से मल्टीप्लाई कर दें तो इसके दोनों मान पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हाइड्रोजन भी चार हो जाएगा, ऑक्सीजन भी दो दूना चार हो जाएगा, यानी मान में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसलिए हम यहाँ पे आगे अगर दो से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका ये चार हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आपका चौंसठ हो जाएगा। यानी टोटल जो आपका मान है इसका अणुभार ये कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, अड़सठ आ जाएगा। ठीक है, इतना आपको इसका अणुभार निकालने में कोई समस्या, कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, इसके बाद हमको ज्ञात करना है दस आयतन एच टू ओ टू विलयन की सांद्रता क्या होगी। ठीक है, तो इसके लिए हम इसको जब सॉल्व करेंगे तो दस आयतन यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों दस आयतन को जब हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका वो मिलीलीटर में चेंज हो जाएगा। दस आयतन आपको जब भी दिया हो तो आपको क्या करना होगा, आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होगा उसको मिलीलीटर में चेंज करने के लिए, क्योंकि अगर आप किसी भी मिनरल की सांद्रता ज्ञात करेंगे तो वो मिलीलीटर या फिर लीटर में होगी। ठीक है, यहाँ पे दस आयतन दिया हुआ है तो दस आयतन को जब आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, एक हज़ार एम एल यानी मिलीलीटर। दोस्तों एक हज़ार मिलीलीटर यानी एक लीटर इसे लिख सकते हैं, ये तो आप जानते ही होंगे। यानी कि ये जो आपका दस आयतन है ये आपका एक लीटर के बराबर है। वहीं अगर आपका ये सौ आयतन होता तो आपका एक यहाँ पे दस लीटर के बराबर हो जाता, पर ये आपका एक लीटर के बराबर है। तो एक लीटर आयतन में आपको हाइड्रोजन परऑक्साइड विलयन की सांद्रता ज्ञात करनी है। तो देखिए जब एक लीटर में आप इसकी सांद्रता को ज्ञात करेंगे तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए आपका जो परमाणु अणु भार आया था वो कितना आया था, सिक्सटी एट आया था। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आपको सिक्सटी एट से इस सिक्सटी एट को बाईस पॉइंट फोर से भाग देना होगा, क्योंकि किसी भी विलयन को अगर उसकी सांद्रता ज्ञात करनी होगी तो उसको हम बाईस पॉइंट फोर से डिवाइड करके ही ज्ञात करते हैं। ये इसको नोट कर लीजिए, भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका मान भी आपको पूछता है एग्जाम में कि किसी भी विलयन की सांद्रता एनटीपी पर कितनी होती है। एनटीपी यानी कि नॉर्मल एन टी पी यानी नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर पर किसी विलयन की सांद्रता कितनी होती है? तो याद कर लीजिए इसको पॉइंट बाईस पॉइंट फोर होता है, यानी ट्वेंटी टू पॉइंट फोर होता है। इसको दोस्तों बहुत ही अच्छे से नोट कर लीजिए, ये आपका पूछता है। तो सिक्सटी एट आपका है, इसको जब आप बाईस पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आएगा, ये आपका आ जाएगा आपका three point zero three something आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि हमारा three point zero three percent आ गया है, तो अगर हम ऑप्शन से देखें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे थ्री पॉइंट जीरो थ्री है तो हम थ्री मान सकते हैं, थ्री परसेंट हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों विलयन की सांद्रता निकालने आई थिंक आपको आ गया होगा, और एक बार वीडियो को आप रिवर्स करके फिर से देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है? दोस्तों ध्यान दीजिएगा, कौन सा कथन इसमें से सही नहीं है आपको बताना है। तो अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी होगी तो आप हंड्रेड परसेंट इसका आंसर जो है वो सिर्फ देख कर ही दे देंगे। दोस्तों ये बहुत ही बच्चों वाला क्वेश्चन है, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का आंसर तुरंत दे देंगे। ध्यान से चारों ऑप्शन को पढ़िए। देखिए चारों चौथा ऑप्शन क्या दिया हुआ है, एच टू ओ टू एक दुर्बल क्षार होता है। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जिस भी आपका लवण में या फिर जिस भी यौगिक में आपका हाइड्रोजन आयन उपस्थित होगा वो आपका अम्लीय होगा, तो ये मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट, क्योंकि मैंने आपको इसके बारे में डिटेल में बता दिया है, तो हम यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का उपयोग होता है। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है इसका उपयोग ऑक्सीकारक के रूप में भी होता है, अपचायक के रूप में भी होता है और इसके साथ साथ विरंजन के रूप में भी होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट, यानी कि इनमें से सभी। नेक्स्ट है एच टू ओ टू के बारे में कौन सा कथन असत्य है? ए दिया हुआ है यह अम्लीय एवं क्षारीय दोनों माध्यम में अच्छा ऑक्सीकारक है। बी है यह अम्लीय के एम एन ओ फोर को अपचयित कर देता है। सी है आपका यह प्रतिरोधी के रूप में प्रयुक्त होता है। और डी है समान दाब पर इसको आसवन द्वारा सांद्रित किया जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ही, क्योंकि इसे हम समान दाब पर इसको आसवन द्वारा हम सांद्रित कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा करेक्ट होगा। ये सब मैंने आपको बता रखा है पहले ही। थ्योरी वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो उसको अवश्य देख लें। ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन हमारा है, जल का उच्च क्वथनांक होता है क्योंकि। दोस्तों जल का जो क्वथनांक होता है वो उच्च होता है, इसका कारण है इसमें हाइड्रोजन बंध उपस्थित होना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा।
तीसरा क्वेश्चन है, जल एक उत्तम विलायक का कार्य करता है। दोस्तों जो जल है हमारा वो एक उत्तम विलायक का कार्य करता है, क्या कारण है इसका आपको बताना है। तो देखिए जल जो है एक उत्तम विलायक का कार्य करता है, इसका कारण है उच्च जल विद्युत स्थिरांक के कारण। ऑप्शन नंबर सी जो हमारा है ये करेक्ट होगा। दोस्तों ये सब के बारे में हमने आपको बहुत ही डिटेल में बताया हुआ है थ्योरी पढ़ाते समय, तो यहाँ पर बताना संभव नहीं है, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करा सकें इसके लिए हम आपको ज़्यादा यहाँ पे बता नहीं पा रहे हैं। अगर ज़्यादा जानना है तो हमारी पिछली थ्योरी वाली वीडियो को अवश्य देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ड्यूटेरियम ऑक्साइड नाभिकीय रिएक्टरों में प्रयुक्त होता है। तो ये भी मैंने आपको बहुत ही अच्छे से बताया है। ड्यूटेरियम ऑक्साइड जो होता है ये आपका क्या होता है, जो आपकी भारी जल होती है डी टू ओ, ये होता है आपका, इसमें बहुत सारी अशुद्धियाँ मिली होती हैं, यही कारण होता है कि ये एक मंदक के रूप में कार्य करता है। तो आपका जो ड्यूटेरियम ऑक्साइड है ये भी नाभिकों में रिएक्टरों में एक मंदक के रूप में कार्य करता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारी जल को पीने में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता क्योंकि ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है यह जहरीला होता है, बी है यह महंगा होता है, सी है इसकी जैव भौतिक क्रियाएं साधारण जल से भिन्न होती हैं और डी है इसके रासायनिक गुण साधारण जल के समान होते हैं। दोस्तों भारी जल को हम पीने के यूज में नहीं लेते हैं, इसका कारण है इसकी जो जैव भौतिक क्रियाएं होती हैं वो साधारण जल से अलग होती हैं, भिन्न होती हैं, यानी इसकी जो आपकी भौतिक क्रियाएं होती हैं ना, ये जल जो सामान्य जल होता है हमारा शुद्ध जल, इसके विपरीत होती हैं, तो इसीलिए हम इसको पीने में यूज नहीं लेते हैं, ये हमारे लिए नुकसानदेह हो सकता है। पर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो दिया था कि ये जानलेवा हो सकता है, तो ऐसा नहीं है, ये आपको नुकसान देता है पर ये आपके लिए जानलेवा नहीं हो सकता है। इसकी जैव भौतिक क्रियाएं सामान्य नहीं होती हैं साधारण जल की अपेक्षा। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तैंतीसवां क्वेश्चन पे चलते हैं। एच टू ओ टू को सुरक्षित रखा जाता है। एच टू ओ टू यानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड को हम सुरक्षित कहाँ रखते हैं? तो आपने देखा होगा हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो होता है ये प्लास्टिक के पात्रों में स्थिर कारक मिलाकर रखा जाता है। आप एच टू ओ टू जब लेने जाएंगे मार्केट में, किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगा। आपका ये कान साफ करने में भी इसका काम आता है। तो ये आपको बॉटल में मिलेगा, प्लास्टिक के बॉटल में अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। तो एच टू ओ टू जो है ये प्लास्टिक के पात्रों में स्थिर कारक मिलाकर के रखा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला है, भारी जल का निर्माण कैसे होता है? भारी जल का निर्माण कैसे होता है? तो बताइए भारी जल का निर्माण कैसे होता है? तो भारी जल का निर्माण कैसे होता है? देखिए ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के भारी समस्थानिक से मिलकर। बी है हाइड्रोजन के भारी समस्थानिक तथा ऑक्सीजन से। सी है आपका ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन के भारी समस्थानिक से और डी है प्रोटियम एवं सामान्य हाइड्रोजन से। तो दोस्तों भारी जल का जो निर्माण होता है वो ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन के भारी समस्थानिकों के मिश्रण से होता है, ये भी मैंने आपको बता रखा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। दोस्तों भारी जल जो है यानी जो आपकी भारी जल होती है इसमें तमाम प्रकार की अशुद्धियाँ मिली होती हैं, तो उसमें जो अशुद्धियाँ होती हैं वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के समस्थानिक से ही मिली हुई होती हैं।
पैंतीसवां है एच टू ओ टू का जलीय विलयन होता है, कैसा होता है? तो एच टू ओ टू का जलीय विलयन जो होता है वो दुर्बल अम्लीय होता है। जो हमने ऊपर वाले क्वेश्चन किए थे फर्स्ट वाला, उसमें दिया था कि एच टू ए टू का विलयन जो होता है वो दुर्बल क्या होता है, दुर्बल क्षारीय वहाँ पे दिया हुआ था, इसलिए हमने उसको गलत किया क्योंकि यहाँ पे आपका जो हाइड्रोजन आयन है वो उपस्थित है, तो ये अम्लीय हो गया। दोस्तों, दोस्तों आपने देखा कि ये जो क्वेश्चन है वो दो से तीन प्रकार से आपका पूछा जा रहा है, तो मैंने आपको इतने अच्छे से बता दिया है कि अम्लीय और क्षारीय को छांटना, तो आप बिना कुछ किए ही उसको बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे दुर्बल अम्लीय हमारा करेक्ट होगा। अगला है आपका C U S O four into five D two O होता है, तो ये क्या होता है? तो आपका जो सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट और ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ठीक है, ये क्या होता है? तो ये आपका C U S O four into five H two O यानी कॉपर सल्फेट इंटू हाइड्रोजन आपका ये जल का सूत्र है, तो ये इसकी अपेक्षा क्या होता है, कम नीला होता है। ये जो होता है ना C U S O four into five H two O की अपेक्षा कम नीला होता है, कौन? आपका copper sulphate into D two O का मिश्रण, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बनता है एग्जाम में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। सैंतीसवां हमारा है जल के अणु में एच ओ एच, ये तो जल की संरचना हो गई, एच ओ एच ये आप जानते ही होंगे, और एक प्रकार संरचना इसकी और बनती है, ये मैंने बताया था क्या, ये, ये भी आपकी जल की संरचना इस प्रकार से बनती है, भी के आकार की, ठीक है। तो कोण का मान निम्न में से किस मान के लगभग होता है? दोस्तों मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बहुत ही अच्छे से ध्यान दीजिएगा, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पक्का बनने वाला क्वेश्चन है। तो जो आपकी संरचना होती है ना, ये जो मैंने अभी बताया था कि एच ओ एच, ये जो संरचना होती है, तो इसके बीच में जो कोण बनता है ये कितने एंगल का बनता है, तो वो बनता है आपका 105 डिग्री का। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है 105 डिग्री, ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका है अड़तीसवां, हाइड्रोजन पेरोक्साइड का विघटन निम्न समीकरण द्वारा होता है। एच टू ओ टू समीकरण है और इसका जो विघटन हो रहा है एच टू प्लस ओ, तो क्या ये कौन सा इसमें से करेक्ट होगा आपको बताना है। तो यहाँ पे दोस्तों एच टू ओ टू के अणुभार का आधा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। उनतालीसवां क्वेश्चन है, कठोर जल में निम्नलिखित में से किस समूह के आयन होते हैं? कठोर जल में निम्नलिखित में से किस समूह के आयन उपस्थित होते हैं? तो दोस्तों कठोर जल में आपके कैल्शियम और क्लोराइड के अपद्रव्य मिले होते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा।
दोस्तों नेक्स्ट हमारा जो चालीसवां क्वेश्चन है वो मैंने आपको सेम जो पिछला क्वेश्चन बताया था, आई थिंक जो तेईसवां क्वेश्चन मैंने बताया था सेम उसी प्रकार का क्वेश्चन है और आपको थोड़ा सा इसमें मान चेंज कर दिया। यहाँ पे दस आयतन एच टू ओ टू की सामर्थ्य ग्राम पर लीटर में ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइएगा कि आपका आंसर कितना आया, और अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है तो हमको नेक्स्ट वीडियो में इसका सॉल्यूशन भी बता देंगे। सेम आपका तेईसवें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके Chemistry के नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप हमारी पिछली वीडियोस को देखते रहिए। आपके ज़्यादातर चैप्टर हमने कंप्लीट कर दिए हैं, दो से चार चैप्टर आपके शेष बचे हुए हैं जो कि हम आपको एग्जाम से पहले ही कंप्लीट करा देंगे।